बंगाल में मुस्लिमों को लुभाने के लिए बीज़पी ने क्या प्लैन दनाया है बंगाल में मुस्लिमों पर कौन सा दाव खेलने वाली है बीज़पी अगामी लोगसबा चुनाव के होने में फिलहाल करीब 6 महीने का वक्त बाकी है लेकिन बीज़पी ने अभी से ही अप अश्रिम बंगाल को लेकर भी खास प्लैन तयार किया है ताकि टीम सी प्रमुक ममता बेनर्ची के गड़ में सेंद लगाई जा सके सुत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बीज़पी इस बार बंगाल में ज्यादा मुसलिम उमीद्वारों को टिकेट देने का मन बना रही है खबर है कि पार्टी का एक बर प्रमुक मुसलिम चेहरे की तलाश में है ताकि मुसलिमों को आश्वस्त किया जा सके कि पार्टी पूरी तरह से समुदाय के खिलाफ नहीं है कहा जा रहा है कि एक पूर मंत्री को यहां से बीज़पी का मुसलिम चेहरा बनाया जा सकता है बंगाल नौर्थ और दक्षिन दिनाशपूर जैसे जिलो में भी मुस्लिम समुधाई का समर्थन जुटाने पर फोकस करना शुरू कर दिया है। खबर है कि 5 दिसंबर को होने वाली रत यात्रा के बाद बीजपी अल्थ संखेकों के लिए शहर में एक मेगा आयोजन करने की तयारी कर रही है। मुस्लिम अबादी 27.1 एक फेस्टी है। ऐसे में मुस्लिम अबादी को निजर अंदास करना बीजपी को भारी पड़ सकता है। यही वज़े है कि पार्टी ने ये दाव अपनाया है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि बंगाल में बीजपी का ये प्लैन कितना काम्या होता है। इंडिया न्यूस वारेल की रिपोर्ट।